दुनिया के सबसे अमीर आदमी लॉन मस्क सबसे अमीर ही नहीं है वो एक ऐसे बिजनिसमेन भी हैं जो बड़ा सोचते हैं और बड़ा रिस्क लेते हैं जैसे स्पेस में इंसान को टुरिजम के लिए बेजने का बिजनिस शुरू करना और इसके लिए स्पेस एक्स नाम की अपनी बनाना ट्विटर को खरीदना ये सब उनके कुछ ऐसे कदम है जिनकी वज़से वो हमेशा चर्चा में रहते हैं अभी तक जो भी उन्होंने किया है उसमें वो सफल भी रहे हैं उनके जैसा बनना तो बहुत हो के लिए सपना है उनके जैसे हम बन पाए या नहीं ले जल्दी पहुंस सकेंगे तो एक निवेशक को इलॉन मस्क से सबसे पहले क्या सीखने को मिलता है इनोवेशन यानि नैपन की खोज इलॉन मस्क हमेशा नया करने की सोचते हैं चाहे बिजली से कार चलाने की बात हो जिसके लिए उनने टेसला को खड़ा किया या पिर अंतरि कंपनियों या इंडस्ट्री को तलाश करें जो की नया काम कर रही है पुरानी समस्याओं का नया हल निकाल रही है और दुनिया में बदलावला रही है ऐसी कंपनियों के शेयर या इस तरह की कंपनियों में निवेश करने वाले mutual fund पर आप नजर रख सकते हैं क्योंकि इस त प्लिशन के लिए नहीं करते हैं जैसे टेसला को स्थापित करते समय या हाइपर लूप रियोग का प्लैन करते समय उनका नजरिया पैसा कमाने से ज्यादा ये रहा कि दुनिया को कम pollution वाला ट्रांसपोर्ट solution दे जिससे लंबे समय में दुनिया में pollution कम हो सके आप जानते है कि निवेश के लिए ये एक बहुत ही जरूरी बात है कि आपका नजरिया लंबे समय का हो और नजर लक्ष पर हम ये बात हमेशा कहते हैं कि निवेश और खासकर equity निवेश को समय देना जरूरी है ऐसी कम्पनिया जिनका काम लंबे समय तक चलने वाला हो और जो बड़े लाओ वाले शित्र में काम कर रही हो उनमें निवेश या फिर उन कम्पनियों में निवेश करने वाले फंड एक फाइदे का सौधा हो सकते हैं तीसरी सीख निवेश के पहले खुद जानकारी जुटाना आपने हमने सभी ने देखा है कि कैसे ट्विटर में निवेश के पह जानकारी नहीं मिल गई और उनकी इसी जाच परह का नतीजा था कि आते ही उन्होंने ट्विटर से काफी छटनी कर दी इस तरह से स्पेस एक्स को शुरू करने के पहले उन्होंने रॉकेट साइंस और रॉकेट इंजिनियरिंग की पूरी पढ़ाई की और टेसला के पहले क पार की बैटरी पर जानकारी जुटाई आप जानते ही है कि बीवेल्दी हमेशा ये बताता है कि आप इस चैनल से या पिर कहीं और से भी जानकारी लीजिए सीखिए और उसके बाद निवेश करने का खुद से फैसला कीजिए चौती सीख रिस्क लो लेकिन उसको मैनेज कर ना जानों आप जानते ही है कि रिस्क लेने के मामले में इलॉन मस्क काफी आगे रहते हैं जैसे स्पेस टूरिजम का बिजनस एक बहुत बड़ा रिस्क था इसी तरीके से घाटी में चल रही ट्विटर को खरीदना भी एक रिस्क था ये किस्सा मशूर है कि स्टैनफर्ड उनिवसिटी में दो दिन बिताने के बाद ही वो कॉलेज छोड़ गये और अपना काम करने के लिए कंपनी बनाली जिसका नाम था जिप टू कॉर्पोरेशन सोचिए दुनिया के सबसे नामी उनिवसिटी को छोड़ना जहां एडमिशन के लिए लोग बेंतहा महिनत करते र बनाया वहां से मिले पैसे से टेसला और स्पेसेक्स वो पहले से ही तैयारी करके रहते हैं कि अगर कुछ गरबढ हो जाए तो उनको क्या करना है और इसलिए प्लैन के आगे पीछे होने पर भी वो चीज़े संभाल लेते हैं एक निवेशक को भी पता होना चाहिए कि अगर कुछ गरबढ हो जाए तो संभालना कैसे है और कब बैक अप प्लैन पर जाना है पांचवी सीख लगातार पढ़ाई लिखाई इसके बिना कुछ नहीं होता आपको लगातार अपना नॉलेज बढ़ाना ही होगा इलॉन मस्क इस मामले में काफी आगे हैं वो हमेशा नई च सैक्लोपीडिया बिटानिका पढ़ गये थे वो एक वक्त पर दिन में दस घंटे पढ़ते थे एक बाट जब उनसे पूछा गया कि रॉकेट बनाने का आइडिया उन्हें कैसे आया तो उन्हें कहा किताब पढ़कर तो जिस निवेशक निलागातार जानकारी को बढ़ाने की कोशिश नहीं की वो पुरानी जानकारी पर काम करके फंसेगा इसलिए ये जरूरी है कि आप भी वेल्दी को देखते रहे और जानकारी बढ़ाते रहे साथ ही जितना हो सके पढ़े और अब सबसे अंत में सबसे जरूरी चीज़ डटे रहना कुछ भी हो जाए बगयर घ काम कभी किया गया है या फिर नहीं वो पढ़ते हैं जानकारे जुटाते हैं और फिर एक प्लान बनाते हैं फिर उस पर अमल करते हैं और बीच में भागते नहीं भटकते नहीं है हम सबको पता है कि SpaceX के कई Rocket पेल हो गए लेकिन Musk पीछे नहीं हटे उन्होंने टीम के साथ ड करने में सफल हो गए एक निवेशक के लिए भी सबसे जरूरी है कि बाजार के उतार चड़ाव से घबरा कर भागे नहीं बलकि अपने प्लान पर डटा रहें तो आपने देखा कि कैसे एक निवेशक इलान मस्क से बहुत कुछ सीख सकता है और अपने निवेश से बहतर कमाई कर सकता है फिलहाल के लिए इतना ही वीडियो को लाइक और शेयर करें और वी विली लोटी को सब्सक्राइब याद रखें आप हैं मेरे आनिस्वाती के साथ और हम सब nya बहुत ही सापधानी और समझदाती के साथ उमीर बनने के सफर पर अपना वंग देने के लिए बहत ब झाल